हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा नौवीं की हिंदी पाठ एक क्वेश्चन आंसर हम इसका देखने वाले हैं। क्वेश्चन आंसर आपके डाइजेस्ट का है। Okay so let's start. So students, explanation मैंने पहले ही ऑलरेडी आपको बताया हुआ है। सो, फिर भी अगर आपको चाहिए तो आपके डाइजेस्ट का जो है वो एक एक करके एक एक पैराग्राफ का जो मीनिंग है आप यहाँ पे देख सकते हैं। फर्स्ट है चार चंद्र की चंचल किरणें, सेकंड वाला, थर्ड वाला, ये चार पैराग्राफ हो गए, ठीक है, तीन तीन तक ये हो गए। और यहाँ पे है फोर्थ वाला, बंद नहीं अब भी चलते हैं, है बिखेर देती वसुंधरा और विरामदायिनी, तो ये इन सब का है। मैं बहुत ही स्लोली यहाँ पे स्लाइड कर रही हूँ तो आप देख सकते हो, यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेके इसे लिख सकते हो, याद कर सकते हो। अदरवाइज़ मैंने एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो आप मेरा देख लेना, मैंने बनाया हुआ है, वहाँ पे अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है एक एक वर्ड का मीनिंग। ओके, सो यहाँ पे आप जैसे क्वेश्चन देख रहे हो, आपके क्वेश्चन आंसर वैसे ही आते हैं, ठीक है। इस तरह से आकृति पूर्ण कीजिए, ये सारी चीज़ें ऐसे ही आती हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, निम्नलिखित पद्यांश पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतियाँ कीजिए, आकृति पूर्ण कीजिए, यहाँ पे दिया गया किरणों के खेलने का स्थान, यहाँ पे दो बॉक्सेस दिए गए हैं, उस एम्प्टी बॉक्सेस को आपको फिलअप करना है। और दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे है, यहाँ यहाँ फैली हुई हैं चांदनी चाँदनी रात की विशेषताएं, ये क्वेश्चंस यहाँ रहे और इसके आंसर्स हम देखिए यहाँ पे जो कठिन शब्द हैं, चार चंदी चल चल यहाँ पे जो भी उससे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे है वो यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। सो आपको पैराग्राफ दिया जाएगा, उस पैराग्राफ में से ही ये सारे आंसर ढूंढ ढूंढ के लिखने होते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए, किरणों के खेलने का स्थान, ये रहा क्वेश्चन और ये रहा उसका आंसर। यहाँ पे जल, दूसरे में थल या भूमि, यहाँ यहाँ फैली हुई चांदनी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पृथ्वी पर, आकाश में, इसका आंसर है। थर्ड वाला यहाँ पे देखिए, चांदनी रात की विशेषताएं, तो यहाँ पे क्या है, किरणों का खेलना, स्वच्छ चांदनी, आंसर रहा। नेक्स्ट है, आकृति पूर्ण कीजिए, धरती खुशी व्यक्त करती है किससे, तो यहाँ पे लिखना है जिससे, ये दूसरा क्वेश्चन है, ये तीसरा क्वेश्चन है और इसका आंसर यहाँ पे लिखना है। फोर्थ है, सुंदर कहा गया है जिसे वह, तो वो, और यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन है, यहाँ पे पांच क्वेश्चन और है, इन सब का क्वेश्चन अच्छे से देख लो आप पहले, ठीक है। क्वेश्चन अच्छे से देख लिया, आंसर सबका यहाँ पे है। धरती खुशी व्यक्त करती है हरी घास की नोकों से, यहाँ पे देखिए इसका आंसर है। नेक्स्ट का यहाँ पे है, पद्यांश में आया सौरमंडल का प्रसिद्ध ग्रह, ये रहा पृथ्वी, और ये यहाँ पे इसका आंसर जो बाकी के हैं। ना उपयुक्त पद्यांश का भावार्थ लिखिए, जो भी आपको पद्यांश दिया गया है यहाँ पे, ठीक है, तो जो पद्यांश आपको दिया गया है उसके अकॉर्डिंग आपको लिखना है, और पद्यांश का अर्थ तो यहाँ पे दिया गया है, वो आप अपने हिसाब से लिख सकते हो। नेक्स्ट पे देखते हैं पद्यांश क्रमांक टू, तो आपको पद्यांश दिया जाएगा और इस तरीके से दिया गया है इसका क्वेश्चन। तो कवि की कल्पना में है चांदनी रात्रि, तो आंसर यहाँ पे देखो स्वच्छ निस्तब्ध, रात्रि कैसी है निस्तब्ध, चांदनी कैसी है स्वच्छ, ये रहा इसका आंसर, ये क्वेश्चन है, ये इसका आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे दो प्रश्न बनाकर लिखिए जिनके उत्तर निम्नलिखित शब्द हों। अब क्वेश्चन आपको ऐसे बनाना होता है जिसका आंसर आ जाए गंध, ऐसा क्वेश्चन बनाना है जिसका आंसर आ जाए कार्यकलाप। ओके, तो इन दोनों का यहाँ पे देखो ये रहा क्वेश्चन, इसका देखो आंसर यहाँ पे स्वच्छंद सुमंद क्या है, तो आंसर क्या आएगा गंध, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नियति नदी, नियति नटी के अब भी क्या चलते हैं, तो देखो आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, जो आपका क्वेश्चन दिया गया है वो आप जो आंसर आप लिख रहे हो आपके बुक से ही रिलेटेड होना चाहिए, आप क्वेश्चन अपनी मर्जी से नहीं बना सकते, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन दिए गए हैं, ये जो यहाँ पे दो क्वेश्चन बनाया है यहाँ पे, वो आपके बुक से ही रिलेटेड है। स्वच्छ सुमंद, स्वच्छंद सुमंद क्या है, तो आंसर आएगा गंध। दूसरा है नियति नटी के अब भी क्या चलते हैं, तो कार्यकलाप, ठीक है। तो ये ऐसे लिखना है आपको। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे है, निम्नलिखित शब्द समूहों के अर्थ वाले शब्द पद्यांश से खोज कर लिखिए जिसमें आनंद न हो, तो ये क्या है, निरानंद। जो अपनी इच्छा के अनुसार सब काम करे, तो क्या आएगा, स्वच्छंद, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे चांदनी रात की विशेषताएं, तो यहाँ पे इसका आंसर देखिए ये रहा, स्वच्छंद सुमंद गंध हर्षित दिशाएं। दो यहाँ पे एम्प्टी बॉक्सेस दिए गए हैं, वो आपको यहाँ पे फिलअप करना है। नेक्स्ट है नियति नटी के कार्य का ढंग, तो ये रहा एकांत भाव, शांत और चुपचाप ढंग, ये रहा उसका आंसर दोनों का नीचे। नाउ थर्ड वन इज, यहाँ पे भी दिया गया है कविता का सरल अर्थ, तो ये आपको तीसरा और चौथे का तो आपको लिखना है, जो भी कविता पद्यांश दिया जाएगा उसका अर्थ आपको लिखना रहेगा, वो टू मार्क्स का रहता है। निम्नलिखित पद्यांश पढ़कर सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए, तो यहाँ पे देखिए पद्यांश में आया एक बहुमूल्य रत्न क्या है, तो वो तो हमने देखा है क्या है, ठीक है, वो आपको लिखना है। और ये रहा आंसर इसका, मोती। दूसरा है कवि के कथन कथनानुसार सवेरा होने पर सूर्य का नियमित काम, तो ये है मोतियों तारों को बटोरना। थर्ड वन इज रात के समय पृथ्वी का अद्भुत कार्य, तो सबके सोने पर मोती बिखरना, ये रहा आंसर इसका। ना फोर्थ वन इज चांदनी रात की विशेषताएं, स्वच्छंद चांदनी, मोती तारे बिखेरना। ओके, अब यहाँ पे ये दिया गया है जो, तो इसका टफ टफ वर्ड्स जो दिए गए हैं, कठिन शब्द हुए यहाँ पे दिया है, विरामदायिनी यानी विश्राम देने वाली, आराम देने वाली, वसुंधरा यानी पृथ्वी, तनु, तनु यानी शरीर, बॉडी, श्याम यानी काला, सांवला, ठीक है, वो रहा। और संजाल पूर्ण कीजिए, तारों की उदित होने और अस्त होने के बारे में कल्पना, चार दिया गया है, यानी आपको चार यहाँ पे लिखना रहेगा, चार आपको भरने रहेंगे। और यहाँ पे रवि को विश्राम देने वाली कौन है, संध्या हमें पता है, चा, चाँद तारों से छलकता है, यहाँ पे उसका आंसर लिखना है। तो यहाँ पे देखो जो चार लिखना था वो यहाँ पे है, चारों। और रवि को विश्राम देने वाली मैंने आपको बताया संध्या, और ये रहा संध्या का नया रूप। और भावार्थ आपको खुद से करना है, ठीक है, जब दिया जाएगा टू मार्क्स का। वापस से यहाँ पे दिया गया है, आपको पैराग्राफ दिया जाएगा, ठीक है, पंचवटी की दो चीज़ें, तो यहाँ पे लिखना है वीर धीर वीर धनुर्धर का रूप, क्या आएगा आंसर वो आपको लिखना है।
यहाँ पे देखिए, पंचवटी की दो चीज़ें, पर्णकुटीर, स्वच्छ शिला, धीर वीर धनुर्धर का रूप कैसा है, योगी जैसा है। और यहाँ पे देखिए जो टफ वर्ड्स हैं उसके यहाँ पे मीनिंग धीर वीर यानी दृढ़ मन वाला, यानी कि जिसके मन में दृढ़ता हो, निर्भीक यानी निडर जिसको डर ना लगे, धनुर्धर यानी तीरंदाज, भुवन यानी संसार, कुसुमायुध यानी कामदेव, दृष्टिगत यानी जो दिखाई पड़ता है। उत्तर लिखिए, ऐसे दो प्रश्न बनाकर लिखिए जिनके उत्तर निम्नलिखित शब्द हों। पर्णकुटीर, धनुर्धर, दो शब्द दे दिए गए हैं, आप, आपको क्वेश्चन बनाना है। क्वेश्चन आपको आपके लेसन से रिलेटेड ही बनाना है। पंचवटी की छाया में क्या बनी है, बन गया इसका, तो क्या बना बनी है, पर्णकुटीर। कौन जाग रहा है, तो धनुर्धर। क्वेश्चन यहाँ पे आपने बना लिया, इस आप यहाँ पे आंसर दिया गया है, लेकिन यही आंसर है आपका जो आपको क्वेश्चन बनाना है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे क्या है देखते हैं, निम्नलिखित शब्दों के अर्थ वाले शब्द पद्यांश से खोजकर लिखिए। काला झोपड़ी, तो यहाँ पे देखिए काला जो दिया गया है वो आपको उसका क्या लिखना है, समान अर्थ, ठीक है, शब्दों के अर्थ वाले यानी अर्थ वाले, उसका अर्थ। तो काला का क्या है यहाँ पे, श्याम, झोपड़ी का क्या है, पर्णकुटीर। Okay, now next one is, यहाँ पे भावार्थ आपको दिया गया है। देखिए कविता का सरल अर्थ सात और आठ, सेवन और एट, ऐसे आपको बुक, आपको क्वेश्चन पेपर में आपको वो पद्यांश दिया जाएगा। पद्यांश देने के बाद इस तरीके क्वेश्चन दिए जाएंगे, ये ऐसे इस तरह की फिलिंग द ब्लैंक्स वाले, बॉक्सेस वाले, संजाल पूर्ण कीजिए, उस तरह के क्वेश्चन दिए जाएंगे। उसके बाद आपको लास्ट में क्वेश्चन आता है कि आप जो कविता दिया गया है उसका भावार्थ लिखिए, तो वो आपको भावार्थ दिया, वो आपको कविता दिया जाएगा, उसमें टेंशन नहीं लेना है। ओके, अब यहाँ पे देखिए पद विश्लेषण करना है, वो लिखा गया है। रचनाकार का नाम क्या है, कविता की विधा क्या है, तो ये खंड काव्य का अंश, अंश है, पंचवटी खंड काव्य है जो हमारा ये लेसन है। निम्नलिखित शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए, जल और पर्णकुटीर। तो जल को जीवन कहा गया है, साधु संत पर्णकुटीर बनाकर रहते हैं, तो इसका हमने देख लिया। पसंद की पंक्तियाँ ये रही, जो आप आपको अच्छी लगे वो, उसका कारण क्या है, पसंद होने का क्या कारण है वो लिखा गया है, उससे प्राप्त संदेश क्या मिल रहा है वो दिया गया है, और पद्य विश्लेषण यानी कि वो इस तरीके से लिखना है। पसंदीदा पंक्ति है चार चंद की चंचल किरणें खेले जलथल में, और इसका पूरा इस तरीके से लिखना है। बहुत अच्छा सुंदर वर्णन किया गया है, क्या चीज़ें हैं वो सारी आपको बतानी है। व्याकरण से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं वो देख लेते हैं। निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण शब्द खोज कर लिखिए, जैसे चार चंद्र की सुंदर किरणें, तो यहाँ पे देखिए विशेषण शब्द क्या है, चारु और सुंदर विशेषण है, ठीक है। निम्नलिखित शब्दों का ये हमने देख लिया। निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित शब्द का भेद पहचानिए, भेद यानी कि अव्यय वाला। स्वच्छ चांद, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है अवनी और अंबर तल में, और ये और क्या है, ये ही और है समुच्चय बोधक अव्यय जो जोड़ रहा है। निम्नलिखित अव्यय का वाक्य में प्रयोग कीजिए, ये आता ही है एग्जाम में इस तरीके से। नकुल का घर, नकुल घर से निकला ही था कि आंधी आने लगी, तो हम्म तो यहाँ पे जो आंसर है वो ऑलरेडी यहाँ पे किया हुआ है अंडरलाइन। अब वह पहचान कर उसका शब्द, उसका भेद लिखिए। नमित आर्यन के साथ विद्यालय गया। अब यहाँ पे ये जो के साथ है, ये क्या है? संबंध सूचक अव्यय है। कोष्ठक में दी गई सूचना के अनुसार काल परिवर्तन कीजिए। काल परिवर्तन यानी कि टेंस आपको चेंज करना है। रमेश बाजार गया, सामान्य वर्तमान काल में आपको करना है, तो कैसे लिखेंगे? रमेश बाजार जाता है, तो ये हो गया सामान्य वर्तमान काल में। स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है, इसका भविष्य काल में, सामान्य भविष्य काल में तो बिछी होगी, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पे संधि है, तो संधि आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो आपको पढ़ाया जाएगा आपको नाइन टेंथ में। कुसुम प्लस आयुध तो कुसुमायुध, नी प्लस तब तो निस्तब्ध, ओके। यहाँ पे सिर्फ संधि विच्छेद करने को बोला था, संधि का नाम नहीं, तो इसलिए संधि का नाम नहीं दिया गया, लेकिन आपको संधि का नाम भी पूछा जाता है एग्जाम में। निरानंद तो निर प्लस आनंद होगा, क्या संधि विच्छेद है? नि प्लस आनंद होगा, यहाँ पे दिया भी गया है, आप यहाँ पे देख लो, ये विसर्ग संधि है। निर्भीक यानी नी प्लस भीख, जिसमें भी इस तरीके से आ जाए ये वाला, वो समझो विसर्ग संधि है, ओके, आंसर दिया गया है। वाक्य भेद रचना के आधार पर वाक्यों के प्रकार लिखिए। इस अवसर पर पृथ्वी अत्यंत प्रसन्न है, पेड़ पौधे झूम रहे हैं, तो ये क्या है? वाक्यों के प्रयोग। तो पहला क्या है? इस अवसर पृथ्वी अत्यंत प्रसन्न है, तो ये क्या है? सरल वाक्य है। और लेकिन यहाँ पे देखो पेड़ पौधे झूम रहे हैं और, और लगा दिया गया, तो ये क्या हो गया? और के बाद भी एक सेंटेंस जुड़ रहा है, तो वो हो गया संयुक्त वाक्य। अर्थ की दृष्टि से वाक्य परिवर्तन करके, परिवर्तित करके लिखिए। आकाश में चंद्रमा शोभायमान है, वाक्य परिवर्तन करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आकाश में चंद्रमा शोभायमान है, ये क्या है? इसको आपको वाक्य में परिवर्तन किया, क्या आकाश में चंद्रमा शोभायमान है, तो प्रश्नवाचक वाक्य लगाया यहाँ पे, तो हो गया। यहाँ पे बोला क्या गया था? अर्थ की दृष्टि से वाक्य परिवर्तित करके लिखिए, आकाश में चंद्रमा शोभायमान है, ओके। तो यहाँ पे पहला, क्या आकाश में चंद्रमा शोभायमान है, ये चीज ध्यान दीजिए कि आपको बोला जाएगा कि प्रश्नवाचक में लिखिए, तो आपको प्रश्नवाचक में वो लिखना रहेगा। अब यहाँ पे देखिए वाह, वाह के बाद क्या आ गया, इस तरह से एक्सक्लेमेशन मार्क आ गया, ठीक है, एक्सक्लेमेटरी मार्क, विस्मयादिबोधक चिन्ह, तो ये क्या हो गया, विस्मयार्थक वाक्य हो गया। मुहावरे यहाँ पे दिया गया है, कान न देना यानी सुनकर भी अनसुना करना, ध्यान न देना, तो ये उसका वाक्य में प्रयोग, ये भी वन मार्क्स है, सारे ये सब वन वन मार्क्स के हैं जितने भी व्याकरण आप देख रहे हैं। निम्नलिखित वाक्यांश के लिए उचित उचित मुहावरे का प्रयोग कर वाक्य फिर से लिखिए। परीक्षा में अच्छे अंक, अब यहाँ पे क्या बोला है, मुहावरा है, तो आपको दो ऑप्शन आता है, या फिर ये तो आप करो या फिर ये वाला करो, वन मार्क्स के लिए ये करो, ऐसा आता है, ऐसे जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, या फिर इस तरीके से आता है कि निम्नलिखित वाक्यांश के लिए उचित मुहावरे का प्रयोग कर, जैसे परीक्षा में अच्छे अंक पाकर पुनीत को बहुत प्रसन्नता हुई। तो अब ये दे दिया गया तो आपको दो तीन ऑप्शन दे दिया जाएगा, तो इसमें आपको बताना रहेगा। परीक्षा में अंक पाकर पुनीत फूला न समाया, तो यहाँ पे कौन सा आ सकता है, पैरों में पर न लगना या फूला न समाना, तो ये आ सकता है ना, तो ये लगा दिया। तो ये इजी पड़ता है, तो इस तरीके से आप कर सकते हो। सिर्फ आपको दो ऑप्शन दिया जाएगा, उसमें से कौन सा प्रॉपर बैठ रहा है मुहावरा वो आपको लिखना रहेगा। निम्नलिखित वाक्य शुद्ध करके फिर से लिखिए। उसने तुमको आके कहा गाय को दो सींग होते हैं, तो दो है, एक तो ये एक तो ये। तो यहाँ पे देखो उसने तुमको, तो तुमको तो हम नहीं बोलते, तुमको ये राइट नहीं है, तुमसे, तुमको आके कहा नहीं, आके को हम ऐसे बोलते हैं, लिखते हम ऐसे नहीं है, आकर ऐसे लिखते हैं। तो ये शुद्ध करके, ये भी वन मार्क्स का होता है, I think two marks one marks का होता है। टेंथ की बात कर रही हूँ मैं, नाइन्थ में भी वैसे ही पे, पेपर पैटर्न होता है। गाय को दो सींग होते हैं, तो ये गाय को नहीं है, गाय के दो सींग होते हैं, सींग, सींग तो यहाँ पे देखो डॉट नहीं लिखा है ऊपर, ऐसे भी ये भी चीज़ें ध्यान देनी है, मात्राएँ और अलग जो लिखा होता है तो वो प्रॉपर आपको ध्यान देना है, ठीक है। प्रधान क्रिया यहाँ पे देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में से क्रिया छांट कर लिखिए। तो मनीष विद्यालय जाता है, तो जाता इसका क्या होगा, जाना, ये हो गया आपका मुख्य क्रिया। खाता है तो ये क्या हो गया इसका, खाना, खाना हो गया ना। खाता है को हम अब खा, हम ऐसे भी बोल सकते हैं खाता है, खाते हैं, खाती है, पर उसका मेन वर्ब क्या है, खाना। जैसे अभी मैंने बोला जैसे गो, गोइंग, गॉन, वेंट, वो तो हमने अलग अलग बोला, बट मेन क्या है, मेन तो उसका गो है, जाना, उससे वो कई सारे बन रहे हैं। ओके, सहायक क्रिया, सहायक क्रिया छांट कर लिखिए। जाग रहा है या कौन धनुर्धर जबकि भुवन भर सोता है, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्रिया, तो सहायक क्रिया है यहाँ पे है, और उसका मूल क्रिया क्या होगा, होना। यहाँ पे दिया और दिया का क्या होगा, देना, ठीक है। अभी हम दिया, देना को तो हम कई तरीके से बोल सकते हैं ना, उसने दिया, देते हैं, देता है, दे दिया, तो इस तरीके से, लेकिन उसका मेन क्या है, क्रिया देना। प्रेरणार्थक क्रिया, निम्नलिखित क्रियाओं के प्रथम और द्वितीय प्रेरणार्थक रूप लिखिए। जैसे चलना तो उसका चलाना, चलवाना, देना का तो दिलाना, दिलवाना, ये देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, ये रहा। चलना एक दे दिया तो प्रथम प्रेरणार्थक में चलाना, द्वितीय में चलवाना, देना का तो दिलाना, दिलवाना। ओके, कारक भी है यहाँ पे बहुत सारा, देख लेते हैं, बहुत क्वेश्चन बहुत सारे हैं इसमें फर्स्ट चैप्टर में। रेखांकित शब्दों का कारक पहचान कर उसका भेद लिखिए। जैसे चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जलथल में, तो दो यहाँ पे दिया गया है, अंडरलाइन किया गया है, कारक पहचानना है। तो चंद्र की, ठीक है, की यहाँ पे आना चाहिए ये अंडरलाइन, और यहाँ पे अंडरलाइन आना चाहिए। तो की यहाँ पे क्या है, संबंध कारक, और को यहाँ पे क्या है, संध्या को दे जाता है, संध्या को दे रहा है, ठीक है। यहाँ पे कोई इससे हमें रिलेशन पता नहीं चल रहा है, कोई संबंध पता नहीं चल रहा है, इसलिए ये क्या होगा, ये होगा संप्रदान कारक।
विराम चिन्ह यहाँ पे दिया गया है, निम्नलिखित विराम चिन्हों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो ये क्या है, ये सारे विराम चिन्ह अलग अलग दिए गए हैं। शाम होने के बाद चाँद तारे आकाश में चमकने लगते हैं। तो यहाँ पे देखिए विराम चिन्ह का यहाँ पे प्रयोग किया गया, चाँद तारे, ठीक है, चाँद तारे के बीच में ये जो आ गया हाइफन मार्क। और यह धनुषधारी कौन है जो रात्रि में जाग रहा है। तो इस तरीके से आप अपने तरीके से भी कर सकते हो, दूसरा सेंटेंस भी बना सकते हो। ज़रूर नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि सेंटेंस आपके लेसन का ही हो। इस तरीके से वाक्य में प्रयोग वगैरह वाला ये वाला आप दूसरे सेंटेंसेस भी बना सकते हो। निम्नलिखित वाक्यों शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए। पर्यायवाची यानी समान अर्थ जो होते हैं, सिमिलर, वो तरु का यहाँ पे क्या क्या आ सकता है, पेड़ आ सकता है, विटप आ सकता है, ठीक है, वृक्ष आएगा। वसुंधरा का वसुधा, पृथ्वी, धरती, ये सारा आ जाएगा, धरा। चंद्र का भी बहुत सारा जैसे शश, चंद्रमा, ओके। इस तरीके से कृषक का खेतिहर, हलधर, कृषक, ये सारी चीज़ें आ जाएँगी। तो यहाँ पे सबका दिया हुआ है, जैसे पेड़ का देखो तीन दिया हुआ है, पृथ्वी का भी तीन दिया हुआ है, और यहाँ पे शशि, सोम, इंदु, किसान, खेतिहर, अन्नदाता, ये बगीचा, वाटिका, चमन, वन, जंगल, विपिन, ओके। अब यहाँ पे क्या दिया गया है, अपने परिवेश में किसी सुंदर प्राकृतिक स्थल का वर्णन लिखित मुद्दों के आधार पर कीजिए। ये आपको अपने तरीके से करना है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन जो दिए गए हैं। रचना विभाग में देख लेते हैं। इस पंक्ति का कल्पना विस्तार कीजिए, यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए पुलक प्रकट करती है धरती हरित तृणों की नोकों से, इस पंक्ति का कल्पना विस्तार कीजिए। कल्पना क्या इमेजिनेटिव यहाँ पे चीज़ें दी गई, क्या इमेजिन किया गया है। तो यहाँ पे बोला गया है प्रत्येक प्राणी के जीवन में खुशी के क्षण आते हैं, हर व्यक्ति अपनी खुशी का अपने ढंग से प्रदर्शन करता है। मनुष्य की भांति ही प्रकृति भी अपनी खुशी का इजहार करती है। खुशी हमें पेड़ पौधों के फूलों, फलों और नव पल्लवों के रूप में देखने को मिलती है। अब धरती अपनी खुशी धरातल पर दूर दूर तक फैले हुए घास के मैदानों में, उनमें उगी हुई घास की हरी भरी, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे लिखनी है। अब यहाँ पे दिया गया एक निबंध की तरीके से है, लेकिन ये टू मार्क्स का आता है। प्रकृति मनुष्य की मित्र है, ठीक है, ये हमें पता है, ठीक है। तो वो स्पष्ट करना है आपको, क्लियर करना है, तो आपको ये बताना है, यहाँ पे दिया गया है। और ये बहुत ही सिंपल है, ये हम सब देखते ही हैं, ये तो हम देख भी सकते हैं अपनी लाइफ में किस तरीके से हमारे लिए इंपॉर्टेंट होती हैं प्रकृति, नेचर हमारे लिए। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे चैप्टर नंबर वन का जो क्वेश्चन आंसर है मैंने कंप्लीट किया है। सो नेक्स्ट चैप्टर में हम देखेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे नेक्स्ट चैप्टर that is बिल्ली का बिलंगुड़ा, बिलंगुड़ा। तो ये हम देखेंगे नेक्स्ट में। ओके, कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिए। ओके।